आपके प्रोगाम मेरे आस्मान में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आपका दोस्त मारूफ रजा हर बार मैं आपके पास एक ऐसे शक्स को लेके आता हूँ जो बहुत कुछ जाते जाते हमें सिखा जाता है बता जाता है नए दिशाएं दिखा जाता है जी हाँ आज मेरे साथ मौजूद है डी एस ए यू के प्रो बी सी प्रोफिसर रिहान काज सूरी आपको सौट है शुपरे हैं सबसे पहले क कि आखरकर ये डी एस ए यू है क्या इसका क्या वजूद है क्या वज़ा है किस तरह की की चीज़े यहां होती है देखिए देली गौवर्मेंट ने दो हजार बीस में इस यूनिवरस्टी को कायम किया देली इसकिल एंड आंटर्परिनिवर्शिप यूनिवर्स्टी ये हि सकते हैं ये यूनिवर्फ मैं यूनिवर्स्टी सिंवर्ण गरराओ नियुज तो हर इनसान यूनिवर्स हुदा लेकि इहम जो है जो इसमें बात है वो क्या है कि सरकार का जो फोकस का यह था एक जो टेकनिकल एजुकेशन चाफ़त तो पॉलिटेकनिक एजुकेशन के हम बात करें जिसमें एक बड़ी तादाद वहां से आती है जो उस तरह के घरों से आती है जो बहुत वैल आफ नहीं होते हैं क्योंकि डिप्लाउमा इंजिंग में आते हैं या दस्वी किलास के बाद वह बच्चे आते हैं तो दिल्ली के जितन के अध्युकेशन को हाइर एजुकेशन में लाया जाएं लेकिन युक हो करते हैं कि जो क्लास फैमिली सोती थी जिनके पास हैंट टू माउथ होते थे तो अक्सर जो क्या करते थे कैपमें बच्चों को आटवी दसवी के बाद कि बस बहुत हो गया हम पढ़ानी सकते आप ये काम सीक लो आप वो काम सीक लो ताकि रोजगार शूरू हो जाए तो मुझे लगता है कि उसी कुंसेप्ट को आपने बड़े ही सोफिस्टिकेटड अंदाज में दिली सरकार ने इस तरीके से पेश किया है कि बच्चों की एजुकेशन भी ना खत्म हो और उनके पास कोई कोई उनकी मनमर्जी का रोजगार भी मिल जाए देखिए बिलकुल आप सही कह रहे हैं और इसमें दो मकसद हैं इसकिल डेवलपमेंट को हमेशा इस नजरिये से देखा गया कि जो लोग ड्रॉप आउट हो जाते हैं वो कोई हुनर सीखने के लिए मिसाल के तोर पर जब भी स्किल की बात होती है तो लोग दो-तीन स्किल से उसको कनेट करते हैं जैसे कारपेंट्री एलेक्रिशन वेल्डिंग तो उसका एक सौशल स्टिग्मा भी है लोग जनरली स्किल को ऐसे देखते हैं कि अरहे आप छोटा मोटा आपने टेग्नीशन मनने का कोर्स कर लिया हम लो के साथ हो एक इंजीनियर होता है लेकिन एक टेक्निशन आदमी भी एक क्वालिफाइड हो सकता है इसी तरह से हमने अभी लास्ट यर 16 अंडर्गेजुट प्रोग्राम्स लॉंच किया अच्छा यानि कि 2021 बैच में 21 22 बैच और 22 23 बैच अभी हमादे दो बैचेस एड्मिट वो है बीए इन बीए अबलीक बीए सी इन एस्थेटिक्स एंड ब्यूटी थेरेपी अच्छा तो जो एक सैलून में काम करने वाला कोई भी है या पालन में काम करने वाली लड़की हो सकती है उसको एक ग्रैजुएशन की डिग्री उसके बाद वो अपना सैलों खोलता है या खोलती है या उसके बाद वो कहीं किसी बड़े सैलोन में काम करते हैं या किसी वैलनेस सेंटर में काम करते हैं उसके लिए एक स्कोप ही स्कोप है और क्वालिफाइड है यह अच्छी बात है कि आपने लोगों को एक नई दिर्शा दी एक डिरेक्शन दी और एक जगह दी कि आप यहां पर आकर कि यह सब चीजे सीख सकते हैं लेकिन सवाल उसके बाद खड़ा यह होता है कि क्या यह डिगरी लेने के बाद यह स्किल लेने के बाद उनको आसानी से कमफर्ट जोन के साथ वो स्किल जो विजनेस वो एरिया मिल पाता उसके लिए D.S.E.O.E. क्य थोरू रिसेर्च की, कि किस अरीय में कॉर्स शुरू किया उसके बाद, उस रिसेर्च के बाद, कुर्स शुरू करने से पहले, जो अइरियाज आइडिंटिफाई हुए, उन एरियाज की जो टॉप कमपनी थी नको अपरोच किया उनको invite किया कि वो हमारे साथ आए और कोर्स शुरू करने हमारी मदद करें और हमें पार्टनर करें उस एरिये की जो भी टॉप कंपनी थी उनको हमने उनके जो senior technical लोग थे उनको एक करिकुलम एड्वाइजृरी बचान बचान परहिए अच्छा ओर करेकुलम एड्वाइजरी गुरूप में कुछ लोग आधे लोग एकिडमिया से लिये और आधे लोग इंडश्ट्री से लिये उस फिल्ड के ईवहर इनको बिठाया आप उस का क्रीकुलम ड़िजाइन किया और उसके बाद वो कोर्स लाँच किया और यकीन मानिए कि जितने भी हमारे यह अंडर गैजुट प्रोग्राम से उसमें हमने हर एक इंटरिंशिप का कंपोनेंट रखा है और जॉब ट्रेनिंग का कंपोनेंट रखा है उसमें क्या होता है कि बच्चे जैसे मैं बता हूँ ए पैसे भी देती अरे बाद तक्रीबन 9000 रुपे से लेके 7000 रुपे से 9000 रुपे तक कि उनका स्टाइपेंट रहता है तो बच्चा एक कोर्स भी कर रहा है उसको इसकी पॉकेट एक्पेंसेज भी मिल रहे है और उसकी लर्निंग एक्सपिरियंस भी हो रहा है कोर्स परिए कि मुझे लेना है किसी जो मेरे दर्शक देख रहे हैं उनके किसी बच्चे को लेना है तो क्या क्राइटेरिया और किस तरीके के स्किल्ज हैं ठीक हम लोग दोस्तरे से बलकि तीन पैस्चीज में करते हैं एक हमारा डिप्लोमा के अडिमिशन से अलग रहते हैं टेस्ट होता है वो सोला डिस्प्लीन में ौफर करते हैं जिसमें इंजिनरींग और नॉन इंजिनरींग इंजिनरींग होते हैं इसी तरह से इंटियर डिसाइइं आर्ट अर्किट्र अप्लाइड से अर्थित जु अज़िक्टियू जो जो बच्चे यूजी में आते हैं जो अंडर गेज़िट प्रोग्राम् से वो 16 अंडर गेज़िट प्रोग्राम् में जो 12 के बाद बच्चों की जो मेरिट होती है उसके अलावा C.U.E.T. अभी आपने देखा जी तो डियूस हो गया है और सरकार ने भी कहा है कि आप C.U.E.T. के लेविल पर लीजिए तो और बच्चे सब C.U.E.T. दे रहें तो अच्छा यह होता है कि बच्चे C.U.E.T. दे रहें तो उनको हम C.U.E.T. के basis पर जो उसमें उनकी ranking होती है जो पूरी तरीके से वेल एकुट है और अच्छी तरीके से वेल सेटेटे जॉब में लगे हुआ। पिछले साल हमारा परसंटेज की बात करूं तू क्या रेश्यू देंगे है। एक बड़ा परसंटेज होता है। जनरली हमारे पास अगर आप एवरेज देखें और उसका ए परस्ट बैच हमारा अब अगले साल पास आउट होगा। जो हमने जो नए कोर्सेशन हो तो शायद उसमें बताना होगा। लेकिन मैं आपको यह बता दूँ के तकरीबन 500 प्लस बच्चे वो हैं जो आल्रेडी किसी ना किसी फॉर्म में अभी इंटर्शिप कर रहे हैं इस फैकल्टी कैसी है तो एक ती फैकल्टी आपके इन-house फैकल्टी है वो तो होगी लेकिन इसके अलावा कि आपके पास फैकल्टी होती हैं तो किस लेवल की होती है देखिए हमारे पास बहुत अच्छा आपका सवाल है और मुझे लगता है कि इस वक्त जो ज़रूरत है वो हमारे पास वैसे जो रेगुलर फैकल्टी है वो सारी UPSC से सेलेक्टिव फैकल्टी और बाकी हमने भी यूनिवेस्टी बनने के बाद यूनिवेस्टी के तुरू सेलेक्शन किया और बहुत ही जाहर है एक उस लेवल की अंडेस्टेंडिंग के लोग लेने की कोशिश की इस तरह की जरूरत है जो दूसरी सबसे एहम बात है वो यह है कि हमारे हमने अभी तक सौ MOU साइन किये हैं पिछले बिरसे दो साल क्या बात है बहुत बड़ा नंबर होता है और उसमें हमारा सबसे पहला जो कंडिशन है उन MOU की वह है कि वह हमें इंडस्ट्री प्रोफेश उसमें इंडस्ट्री के लोग भी उतने senior नहीं मिलते और हम परणे लोग भी करें बच्छों से जो अपकमिंग लेटेस्ट टेक्नलोजिये जो लेटेस्ट ट्री आप्टेस्स ट्रेंड वो भात protects मुझे जान कर रहे हैं कैना राओ और सॉटा सा भीकこれで ढटांगा आप को सी पसंदीदा प्रोग्राम मेरा असमान के साथ जिनके बारे मैं यू कहूं कि इनों ने जामिया में भी बड़े जंडे गाड़े और अब डियेस ईउ में भी एक मकाम पर हैं और बड़ी जिम्मेदारी से अपनी तमाम जूटी स्कूव निभा रहे हैं जी अब बात करा हूं प्रोफेसर रहान खान सूरी की जी डॉट के आत है किसी बाप के लिए कहना कि यह बच्चा जादा अच्छा है वो जाहना रहता है एक डिप्लमेटिक अंजर उसदा क्या लेकिन फी सूल है कि दोनों वें फरक क्या है और किस तरह कि आपको यू कहूं के अचा कि दूटी ज्यादा पसंदों देखिए जामिया तो खेर कोई मतलब नहीं है लेकिन जहां तक मेरी responsibilities की बात है तो यहां एक specific responsibility थी वहां जाके थोड़ा wider perspective हो गया और जो सबसे एहम चीज थी वह यह थी कि बहुत सारी ऐसी चीज थी जो हम दिल से करना चाते हैं जब कभी-कभी आपको लगता है कि यह चीज करें अगर तो बहुत अच्छा होगा तो वहां वह freedom है आपके पास कि आपको फैसला नहीं ना है जो आप सोचते हैं कि आप उड़ो कितना उड़ सकते हो तो वहां एक वह freedom है और सरकार की तरफ से भी वह सपोर्ट है कि आप क्या बैस्ट कर सकते हैं कितना मैक्स क्योंकि कोई प्रिसिदेंट नहीं है क्योंकि यूनिवस्टी आपकी पहली बार बनी है तो आप कहां से लाएंगे कुछ कोर्स पहली बार इंट्रोड्यूस हो रहे हैं जादर तर कोई आप तो आपके लिए सामने बोट बड़ा चैलेंज होता है कि कि ऊअफ नए सिरे से जब शूरू करती तो आपको बहुत चैलेंजिंग होता मुझे लगता है वगी कhi मेरे का रोम भी प्रॉपर नहीं था वो बनना भी हमारे सामने शुरू हुआ उसका इंजाम किया उसके बाद केमपस को रिवेंप किया क्योंकि पराने केमपस थे फैकल्टी रेकूरूटमेंट किया सारे इंडस्ट्री industry को लाना industry के साथ curriculum डेबलब करना और उस पेस को maintain करना और आप सोचिए अगस 22 से लेके और तक्रीमन 22 स्वारी अगस 2020 से लेके और 22 February तक अच्छा ओविट का दौर रहा आप देखिये कितना मुश्किल वक्त था हम लोगों ने किस तरह से काम किया उन दिनों और हम कामियाब हुए 21 में तक्रीबन हमने December में अपना पहला बैच जब 5000 इस्टुइंट आइडमिट किये एज यूनिवेस्टी उससे पहले पुराने पॉलिटेकनिक के जो बच्चे थे कौन सा स्किल ज़रूर क्योंकि जो बच्चा जो आज पढ़ने आया वो तकरीबन तीन साल से पांच साल के बाद उसकी वह वहां पर पहुंचेगा जहां पर उसको पहुंचना है तो हमारा हमेशा इस चीज़ का फोकस रहा कि किस तरह से फूचरिस्टिक जॉब्स पर फोकस करते हुए और सबसे बड़ा चैलेंज मुझे लगता है कि जो हमें मैंने देखा वहां वो था फैकल्टी आइडेंटिफाई करना फैकल्टी को लाना क्योंकि एक नई उनिवर्स्टी में जाहर है अच्छा कोई इस्टेबलिश अगर कोई है तो क्यों आएगा इंडस्टी से लोग छोड़के नहीं आना चाहते यूनिवर्स्टी में और गॉर्मेंट सिस्टम में खास्तोर से क्योंकि गॉर्मेंट सिस्टम में आपके पास बहुत दादा फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती आपको वही ची चलते किसी ट्रैक पर है और जब वहां मंजल तक महुचने वाले होते तो लेफ्ट मुर जाते हैं या राइट मुर जाते हैं ऐसे वक्त में ऐसे एड्यूकेशन अब क्या कहेंगे क्या सजिस्ट करेंगें बच्चों को कि उनका एक जो फ्यूचर है वो सिक्योर फ्यूचर और ब्राइट फ्यूचर बने रहे हैं देखिए एक ही चीज मुझे लगता है कि आपको अच्छा फ्यूचर दे सकती है और सेक्योर फीचर वह है आपकी चुनियूस लर्निंग और चुनियूस लर्निंग आपको रखनी है कभी भी आप अगर यह सोचें कि आज मैंने इतना पढ़ लिया या आज मैंने यह दिग्री कर लिए कंप्लीट है कंप्लीट नहीं है इसकिल इनस्टेबिलिटी है एडवांसमेंट इतना तेजी के साथ है कि अगर आप उसे कोप नहीं करेंगे तो पता ही चलेगा कि आप पीछे रहे जाएंगे और दूसी सबसे एहम बात है कि there is no shortcut of hard work. Hard work का कोई substitute नहीं है. कोई इनसान यह सोचे कि मैं बगर मेहनत किये कुछ कर सकता हूं लाइफ में तो मुझे नहीं लगता कुछ कर सकता हूं दो मैं कहूंगा बच्चों से जो भी आपका ये शो देख रहे हैं बल्कि कि एक तो आप हमेशा कुछ ना कुछ सीखत देखिते रहे हैं कुछ ना कुछ करते रही हैं और हाड़ वर्क जाहर है आपको कभी भी आठ घंटे काम करके ससटने होना है और तीसी जो सबसे एहम बात है के हम्बल रहना है अपना नेशन के बारे में सोचना है है करना चाहे तो उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है तलाश करने पर तो खुदा मिल जाता है यहां तो डियस्वी है और रिहान खान सूरी साथ जैसे लोग मौजूद है एक सवार बार बार यह उड़ता है कि पेरिंट्स जाते हैं और बच्चे भी जाता है जो धर्ले के जो ट्रडिशनल कोसेस हैं उस तरफ एक्दम भागं भाग चली है कि डॉक्टर नी बना है प्रॉफिसर नी बना है और आइप यई सी बना है आईएसी बना है और अगर वहां कहीं उसको bacon लग जाती है तो बहुनी तरी से टूट जाता और बैट जाता और डिपरेशन का शिकार हो जाता है ऐसे स्टूडेंट्स के लिए आप क्या क्या है सर आप देखिए ये बात समझने की है थोड़ सी 16 लाख लोग सीवीटी में भी बैठें तक्रीबन 14 से 16 लाख के बीच की फिकर है जाहर है ये धा ग्राइशन भी करेंगे चलिए हम यह माल देते हैं के 8 लाग लोग ग्रेजुएट होते हैं आठ से 9 लाख रुप हार्ट से 9 लाग इंजिनरिंग भी पास आउट करते हैं इसी तरह से तक्रीबन लेक्ष में आपकी मेडिकल के लोग पास आउट करते हैं एक साल में जो सिविल सर्वेंट्स की सीट्स होती है इस को छोड़ दी इस तो मुश्किल से होती होंगे देड़ सो दो सो डिपेंड करता है नंबर वेकेंशी के नॉट मोर दिन थाउजन 700 और 800 प्लस होती है आप नंबर देखिए उसके बाद कितनी गोर्मेंट जॉब्स होती हैं तो टोटल नंबर ही अगर आप देखेंगे आज की तरह में टोटल अगर समय मिलाने तो अक्रीबन 45-50 लाग नौकरी हैं गोर्मेंट में सेंट्रल गोर्मेंट के बात करें तो अगर आप गोर्मेंट के लिए जो लोग सोचते हैं मैं यह नहीं कहता कि एस्पारेंट नह करते हैं लोग हर इंसान बडा बनना चाहता है लेकिन बड़ा पहले दिन बनना चाहता है आपको यह समझना होगा और दूसरी बात यह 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 पांच ओंगली में बराबर नहीं है पैरेंट को भी समझना मैं बहुत देखता हूं बच्चे रोते हैं चैसिए करियर कांसिलिं डॉक्टर हो तो मेरा बच्चा भी डॉक्टर बने क्यों बनेगा बच्चे की चॉइस को देखना चाहिए उसका इंट्रेस्स को देखना चाहिए उसकी स्किल उसका टैलेंट भी देखना चाहिए वह सारे लोग बहुत सारे डिफरेंट टैलेंटे होते हैं बच्चे तो समझन लोग मिलेंगे और हर फिल्ड में आपको नाकामियाब लोग मिलेंगे इस सवाल यह उठता है एडुकेशन पे बहुत काम हो रहा है सरकारे में बहुत सारा काम कर रही है लेकिन क्या उस तरीके की अवेरनिस अभी तक आपाई है कहां लैक कर रहा है यह पुरा सिस्टम कि आज भी बहुत सारे बच्चे बच्चिया जो है या तो स्कूल तक जा नहीं रहे हैं या जा रहे हैं तो बहुत ही यह कहूं कि शरवात में घरा कर बैट जाते हैं उनके लिए क्या किया जाए क्योंकि यह बनियादी यह कहूं कि हमारे राइट से उनने से किये हैं बिल्कुल Samuel Sulayam, कर दो को जना, से निम्मी आपको जना को पू counts हला कर दों को दो पना इंढ़ गट है थे दो के उननलばकर आप एक हैं तो मेरे जो अ इख दाए लोगों के, करूं कलकता हमें रहते हैं और आप दिल्ली में पढ़ना जाते हैं आप वहां बैठके भी अपलाई कर सकते हैं जाइसी बात है तो ये सबसे आसान काम है तो ये मुझे लगता है कि दो चीजे मैं जरूर आपके चैनल के जरीय कहना चाता हूँ ये सबसे बड़ा सोशल वर्क है कि आप लोगों को ये बता दें कि अपॉर्चनिटीज कहां है ये एक मिसमैच है अपॉर्चनिटीज जहां होती हैं वहां लोग नहीं पहुँच पाते हैं और जहां लोगों को जरूरत होती हैं वहां तक अपॉर्चन मेजारी को उठा लें कि मेरे मोहले के हर बच्चे को ये पता होगा कि अपॉर्शनिटी कौन-कौन से होती एक मेरा आखरी सवाल और बड़ा बन्यादी सवाल ये है कि जिस तरीके से आप ये समझ रहे हैं कि हम ये देखते हैं कि आज भी जो लेवल गौर्मन्ट स्कूल्स के ह और प्राइविट स्कूल्स के हैं बहुत जबर्दस डिफरेंसे हैं अगर हम उस डिफरेंसे को कम कर दे तो मुझे लगता है कि एक आम आदमी के बजट में रहते वे वो उस लिवल की एजुकेशन अपने बच्चों को दे पाएगा आज भी जो है पेरिंट्स चाहते हैं ज लेकि मुझे याद है जब मैं छोटा था तो चंगी स्कूल हुआ करते थे जिए मैं यूपी की बात करता हूँ हर तक्रीबन हर कस्बे में एक इस्लामिया स्कूल हुआ करता था मकतब होते थे और प्राइविट स्कूल तो ना के बराबर होते हैं हम सब लोग सरकारी स्कूल में गए और सरकारी स्कूलों से होते हुए आ यहां तक पहुंचे ऐसे बहुत लोग है मुझे लगता है ऐसे 90 परसेंट लोग है तो कहने का मकसद मेरा यह है कि अभी क्या हुआ है कि सरकारी स्कूलों से लोगों ने सवाल करना बंद कर दो आप यह देखिए कि जो टीचर अप पहुंचते हैं कि कमटिशन होता है कमटिशन में आके वो ही आदमी पहुंचता है जो वाकई में एक अच्छा टीचर होता है क्वालिफाइड और मेरिटोरियस आप क्यों नहीं सवाल पूछते मैंने आज तक किसी स्कूल के बाहर भीड नहीं देखी इसलिए कि यहां पर क्लास नहीं होती इसलिए तो देखिए कि आप इस स्कूल को बंद कर दो आज चुटी करनी है आज तो हमारी सोसाइटी को कम्यूनिटी को इसके लिए तयार होना कि आप सवाल पूछना शुरू कर बढ़ी ठीक है मैं पड़ा लिखा नहीं हूँ मैं नहीं पूछ सकता सवाल लेकिन आप तो पड़े लिखे हैं हर महले में चार तो पड़े लिखे होते हैं वो सवाल क्यों नहीं पूछते कि बच्चे की क्यों नहीं किलास हो रही तो असल एंजियो का यह काम आजकल इतनी इतनी agencies, इतनी schemes हैं अगर जरूरत है तो उनको लाइए corporate तयार हैं, सिर्फ आपको लोगों को connect करने की जरूरत है सवाल पूछने की जरूरत है, मुझे लगता है कि हमारी community को और इस society को सवाल सही सवाल पूछना शुरू करना चाहिए सही जवाबों के answer को implement होते हुए उनको follow up भी करना चाहिए मझे लगता है उसकी ज़्यादा जरूरत है और दूसरा एक important चीज यह है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा scholarships को channelize करना चाहिए उन बच्चों के लिए जिनको जाहर है NEET की तैयारी की ज़रूरत है जिनको JE की ज़रूरत है एक बच्चे को मिसाल के तोर पे जिसने 90% प्लस स्कोर किये ट्वेल्थ है और वो बच्चे के पास उतने पैसे नहीं है कि वो किसी बड़ी कोचिंग में जाकर तैयारी करें तैयारी की ज़रूरत है बहुत सारे हमारे एदारें जो इस तरह की कोचिंग कराते हैं लेकिन अच्छे एदारे अभी भी ज़रूरत है तो मुझे लगता हूँ उसके लिए जरूर हमें हम मेडिकल कॉलिज ना खोल के हम उन बच्चों की फीस अकर अरेंज कर लें तो मेडिकल कॉलिज खोलने में आपको तीन सो करोड़ रुपे खर्चा होता है अगर वो आप दस करोड़ रुपे भी उन बच्चों की फीस के लिए पूल कर लें और उन बच्चों को देखें जो बच्चे वाकई में जैन्विन है 90% जिसने अल्रीडी स्कोर किया तो उसको अगर आप एक साल पढ़ाएंगे तो मतलब ही नहीं है कि वो नीट में न क्वालिफाई कर पाए इसी तरह सिर्फ जैए में क्वालिफाई न कर पाए तो मुझे लगता है कि इस तरह की तन्जीमें बननी चाहिए हैं तन्जीमें लेकिन कम है क्योंकि हमारा एक बहुत बड़ा मास है हिंदोस्तान में आप तो जानते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी आवादी 24.40 करोड हो गए हम तो इस तरह कि अगर काम शुरू हो तो मुझे लगता है क्योंकि बहुत सारे प्रोगांज चैनल के होते हैं लेकिन बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारियों के लिए लेकिन कहना यही है कि तू ही ना चाहे तो बहाने हजार है अगर आप पढ़ना चाहते हैं और अपना फ्यूचर बेटर करना चाहते हैं तो there is no stop आप कुछ भी कर सकते हैं जरूत यह है कि जमीन पे रहे और आस्मान की तरफ नजर बना के रहे फिलाल इतना है अगले हफते एक नए मेमान के साथ फिर हाजर हूँगा कुछ बहतरीन बातों के साथ कुछ महत्वपून जानकारियों के साथ जो आपको कुछ सिखा जाएंगी कुछ बता जाएंगी और नए रास्ते पर चला जाएंगी जहांसे आपको बाख भी आपकी मनजिले मक्सूद मिश्चे करें फिलाल इतने हैं अगले हफते फिर मिलते हैं धन्यवाद झाले हैं